बगवान राम पैदा ही नहीं हुए थे मैं आपको पूछना चाहता हूँ क्या बगवान राम का जन्म हुआ था? आव आज इटिली तक पहुंचने चाहिए ये राम और रोम पी लाएं दो क्या बगवान राम का जन्म हुआ था? माता सिता का जन्म हुआ था? माता सिता और प्रभुरान के साजी हुई थी? माता सिता का भुवा था? राम उठा के ले गया था? लंका ले गया था? उसको ले जाने के लिए प्रभुरान दे थे? जाने के लिए पूर्ण बनाया था? आपको मालूम है उनको मालूम नहीं है ये राम में तो आप में तो नहीं बताओ आप सोचिए जब भगवान राम ये सेत्व बना रहे होंगे तब राम तो मन में क्या विचाराया होगा आखिरकर रामा भी तो सरकार चलाता था उसकी भी कोई पुलिस डिपार्टमेंट होगा उसका भी कोई इंट्रिजिस डिपार्टमेंट होगा वो पुलिस डिपार्टमेंट इंट्रिजिस डिपार्टमेंट राम को जनकर भी देता होगा पर राम ने पत्थरे कटे किये हैं, नरों निर्ट जैसे बड़े बड़े इंजिनेर आ ले हैं, साब ये वार सेना दे हैं, सब टाइबर के लोग आ गें, और अब ब्रिज बनना शुर्चित, समाचा तो नहीं जाओंगे, तब रावन क्या सोचता होगा, रावन यही सोचता ह होगा, दिन रात यही सोचता होगा, यह पूल ना बने तो अच्छा, फिर भी फूल बना होगा, तो सोचता होगा, तो तूट जाए तो अच्छा, फिर भी बना होगा, तो सोचता होगा, जब राम उस पर जाते हो तब तूट जाए तो अच्छा, राम के जो अच्छा अध प्यास हैं मेरा मनेके जीवन मेес महतंपूँ घटना की एक बड़ा टर्निंग पाइंन मेरे इसावज से वह है जब हनमानजी सीता की खोश के लिए गये और रामन के सहिनिकों ने हनमानजी को कैद कर लिया और जब हनमान जी को कैद कर लिया तो हम रामन ने सुचना दिया और उसकी पूश को आंग लगाई रामन ने हरमान की पूश को आंग लगा कर कि जो गलती की थी बैसी गलती अफिडेट करके किये जाब अब यह जो गलती अफिडेट करके किये मित्रों और यह दिरलती लोग देखिए मित्रों यह दिरलती लोग कह रहे हैं कि यह राम सेतु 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 समुधर्म प्रोजेक को अटल जी की सरकार ने किया था मुझे बताईए कभी हमने यह कहा है कि विकास के लिए सेतु नहीं बनना चाहिए सर्म ने कभी कहा है वे मैं तो आगी कहता हूँ और मैं भारत सरकार को कहता हूँ अगर आपको समझे नहीं तो गुजर्म आपको कॉंटक्ट दे दीजिए यह भगवान राम का सेतु तोड़े गिया दूसरे चाहँ सेतु बन सकते है मित्रों सेतो में ने को ने रोब ने करता है आम मतों जिव अठरजी की सरकार थी पाँच अलगर अल्टरनेट की मोडल रेडी है पाँच अलगर अलगर मोडल अब उसमें ये प्रबुराम के दोरा बनाये हुआ सेतो तोड़ने की कोई जरूरत नहीं है उसके बाद भी बन सकते हैं हम विकास के पच्चकां लोग हैं हम डेमर्पेर्ट के पच्चके हैं हम भी चांते हैं बढ़े लेकिन तोड़ना जरूरी है क्या लेकिन ये तोड़ इसलिए रहे में तो उनको तो इस देश के आस्थाओं पर चोड़ पुरा चानल मजाता है इस देश के गराम के नाम को मिटाना ये उनका मकसद है और तब जाकर कैसी चीज़े करते हैं मित्रा और कॉंट्राटिशन देखिये साथ एक ही सरकार में दो पार्टर एक एक तीन पार्टर मैं तीनों के नमोना बता रहा चाता है तो गंदीजी वाले तीन पंदर की बात नहीं है देखें दिल्ली की कॉंट्रेश की सरकार रेविडेट करती है बागवान राम का जन्म नहीं हुआ था उनके एक समर्थत कम्मिनिस पार्टी के एक लेता का नाम है सिताराम ये चूरी कॉंट्रेशन देखे था कॉंट्रेश पार्टी केती है भगवान राम के जन्म नहीं हुआ था और कॉंट्रेश जी केता है वो शराबी था अर्य चन्मनी मुत तो ज़रा नहीं केसे दाबाई यह कॉंटरिशन देखिये मित्रो इनके कॉंटरिशन देखिये ऐसे ही योग मित्रो कोई जिन्मेबारी नहीं मित्रो कोई दाहिए तो नहीं जो मर्जिपड़े देश को खीचते चले जा रहे हैं और मैं कांग्रेस के लोगों को पूछना चाहता हूँ, आप साट साल तक सब्दा पर महत्मा गांधी का नाम लेकर के पहुँचे हैं। जब भी आपको मुखा मिला, आपने गांधी का उप्योग किया है। अगर आप मांते हैं कि गांधी का जन्म होगा था, मैं कांग्रेस वालों को पूछना चाहता हूँ, आप मांते हैं गांधी हुए थे तो आपको यह याद है कि गांधी राज़ादी के आंदोलों के समय भी हर दिन रगुपति रागव राजा राम भजन करते थे। क्या आप कंग्रेस होना वी हिल्मत हैं जो कौट में जाकर के कहते हैं कि गांधी राम प्राता नहीं थे, मांतमा गांधी की समाधी पर प्रगुराम का नाम लिखा हुआ है, क्या आप कंग्रेस वालों है जाकर के मिटा सके। और तब जाकर के मित्रों, एक नागुक के नाते हमारे करतबे बनता है, इस देश की भलाए के लिए, इस देश के संस्कृतिक के लिए, इस देश के विकास के लिए, इस देश के संस्कार सरिता के लिए, आओ मिल चुल के काम करें मित्रों, आईए, हम प्रगती के और चब मुझे आप क्या सिर्वाद चाहिए आप ने जो प्रेंग दिया बहुत बहुत आभारी अब जब इतनी बाद हो कर रही है इतनी ताकत से मेरे साथ बोलिए और आवाज इतनी तक पहुंचनी चाहिए जयर स्री राम तो मुठी बंद करके पूरी ताकत दिखाओ जाओ जयर सिर्वान